मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो काफ़ी दिनों के बाद वीडियो के थ्रू हम आप सभी के साथ जुड़ रहे हैं, लेकिन अब से हमारी वीडियोस आपके लिए रेगुलर आएंगी, तो इसलिए आप चैनल के साथ ज़रूर कनेक्ट रहे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Paris Olympics में जाने वाले Indian Boxing Squad की। तो भारत की तरफ से टोटल छः कोटे सिक्योर किए गए हैं। वहीं बात की जाए तो आज के दिन की समाप्ति तक तीन कोटे सिक्योर किए गए और वो किए गए हैं वर्ल्ड बॉक्सिंग क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट 2024 के थ्रू, जो कि बैंकॉक में चल रहा था और ये टूर्नामेंट आज खत्म हो चुका है और यही टूर्नामेंट था बॉक्सिंग के अंदर आखिरी क्वालिफाइंग टूर्नामेंट। बात करते हैं तो इस टूर्नामेंट से पहले भारत ने ऑलरेडी तीन कोटे सिक्योर कर लिए थे एशियन गेम्स 2023 के थ्रू, जहां पर 50 केजी कैटेगरी में two time world champion Nikhat Zareen ने अपनी जगह पक्की की थी। उनके अलावा 54 केजी में प्रीति पवार और 75 केजी कैटेगरी के अंदर टोक्यो की ब्रॉन्ज मेडलिस्ट लवलीना बोरगोहेन। वहीं अब इस लिस्ट के अंदर तीन और नाम जुड़ चुके हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं निशांत देव की, जिन्होंने बैंकॉक में हुए इस क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट के द्वारा 71 केजी कैटेगरी में अपनी जगह पक्की करी है और पेरिस के लिए अपना टिकट कटवाया है। वहीं बात करते हैं तो उन्होंने मोल्डोवा के बॉक्सर को 5-0 से हराते हुए जीत दर्ज करी और इसी के साथ पेरिस में वो इंडिया को रिप्रेजेंट करते हुए दिखाई देंगे और वो बने भारत के first male boxer to qualify for Paris Olympics. वहीं अब बात करते हैं पांचवें कोटे की, जो कि जीता गया है 51 केजी कैटेगरी में अमित पंघाल के द्वारा। बात करते हैं तो अमित के पास ये आखिरी मौका था, क्योंकि इससे पहले हुए क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट के अंदर इस कैटेगरी में दीपक भोरिया इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे, लेकिन आज उनके पास आखिरी मौका था और उन्होंने इस मौके को भुनाया और इसी के साथ वो पेरिस के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। उन्होंने अपने चाइनीज ओपोनेंट को 5-0 से हराते हुए जीत दर्ज करी और इसी के साथ ये उनका बैक टू बैक दूसरा ओलंपिक्स रहने वाला है। वहीं बात करते हैं छठे और आखिरी नाम की, जो कि विमेन बॉक्सर जैस्मीन लैम्बोरिया का रहा। उन्होंने 57 केजी कैटेगरी में माली की बॉक्सर को 5-0 से हराया और कंप्लीटली डोमिनेट करते हुए इस मुकाबले को वो भी पेरिस के लिए क्वालिफाई कर चुकी हैं। तो ये थे टोटल छः नाम जो कि इस बार के Paris Olympics में इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाले हैं। वहीं बात की जाए तो पिछली बार हुए ओलंपिक्स में, टोक्यो ओलंपिक्स में भारत की तरफ से टोटल नौ बॉक्सर्स जा रहे थे और इस बार छः, लेकिन हम उम्मीद करेंगे कि ये छः के छः बॉक्सर काफ़ी ही शानदार और धमाकेदार परफॉर्मेंसेस हमें वहां पर देते हुए नजर आए।
अब आखिर में सुन लेते हैं अमित पंघाल और जैस्मिन लंबोरिया ने अपने अपने कोटे जीतने के बाद क्या-क्या प्रतिक्रिया दी।
और अमित, कैसा लग रहा है आपको?
बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं स्पेशली थैंक्स करना चाहूँगा बीएफआई का, साई का, टॉप्स का, जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया है इसके लिए, ताकि मैं पेरिस के लिए अपना कोटा हासिल कर सकूँ। और आज मैं ये हासिल कर चुका हूँ, कोटा टिकट मेरे हाथ में है, तो मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा, स्पेशली मेरे बेसिक कोच का और बीएफआई का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा।
काफ़ी अच्छा लग रहा है सर, मैंने मतलब इंडिया के लिए कोटा हासिल कर लिया है तो मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी हो रखी है। और मतलब यहाँ पे जो बी एफ आई के मेंबर्स हैं जिन्होंने मेरा मेरे को सपोर्ट किया, साई ने सपोर्ट किया, मेरे फैमिली मेम्बर्स, मेरे जो बेसिक कोच है और जो ए एस आई की जो हमारी कोचेज जिन्होंने मेरी जर्नी में मेरा साथ दिया, तो सबको मैं थैंक यू कहना चाहती हूँ।
ये थी आज की वीडियो आप सभी के लिए। बाकी Paris Olympics और स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें, उसको जरूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.